हेलो एवरीवन, आप लोग देख रहे हैं One Day Exams. जैसे कि पता है कि आप लोगों को ये काफ़ी दिनों के बाद मैं वीडियो ये बना रहा हूँ AIBE 18 से रिलेटेड, और ये जो वीडियो जो आपको होने वाली है ये आपके AIBE 18 के रिजल्ट और answer key से रिलेटेड होगी कि आपका रिजल्ट और answer key कब आ रही है। साथ ही साथ मैं AIBE 19 के बारे में भी थोड़ी सी हिंट दूंगा कि उसका नेक्स्ट फॉर्म कब से स्टार्ट हो सकते हैं, और साथ ही साथ ये भी मैं आपको बताऊंगा कि आफ्टर AIBE 18 result जब आपका पास हो जाएगा उसके बाद आपको कैसे क्या COP का, अ, प्रोसेस करना पड़ेगा। ये बहुत शॉर्ट में चीज़ बताऊंगा, डिटेल वीडियोस की मैं बाद में बताऊंगा, क्योंकि आज मेन टॉपिक जो हमारा रहेगा वो रहेगा कि AIBE 18 का रिजल्ट कब तक और कितने टाइम तक आ सकता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो जैसे कि पता है कि आपको AIBE 18 का ये जो एग्ज़ाम है जो कंडक्ट हो चुका है सक्सेसफुली, और इसमें कुछ क्वेश्चन डिस्प्यूटेड भी आए थे। 4 से 5 क्वेश्चन जो थे वो डिस्प्यूटेड थे। काफ़ी बच्चों ने इस पर ऑब्जेक्शन किया था। ऑब्जेक्शन की डेट थी लास्ट 20 तक, ठीक है, और उसमें बच्चों ने काफ़ी ऑब्जेक्शन किया। तो लग रहा था कि मतलब दिसंबर के एंड तक ही रिवाइज answer key दे देंगे, लेकिन वो ऐसा हुआ नहीं। होता क्या है कि पहले रिवाइज answer key आती है, फिर उसके बाद रिजल्ट आता है। लेकिन अब जो सुनने में आ रहा है, ऐसा जो न्यूज़ मिल रही है कि जब रिजल्ट आएगा इसका, उसी के साथ ही आपकी रिवाइज answer key देंगे वो। मतलब ऐसा नहीं होगा कि आप पहले रिवाइज answer key दें और बाद में रिजल्ट दें, क्योंकि प्रोसेस काफ़ी इनका डिले भी हो गया है AIBE 18 का, अब तक इनका हो जाना चाहिए था, क्योंकि आपको पता है कि एक साल में 2 बार AIB होता है और ये ला-, एक बार ही AIB हो पाया आपका सही तरीके से, और इसके बाद आपको AIBE 19 भी इन्हें कराना है। तो ये कोशिश कर रहे हैं कि हम जैसे रिजल्ट दें उसके साथ ही रिवाइज answer key दें। अगर किसी का डाउट हो रहा है, किसी का रिजल्ट में दिक्कत आ रही है, तो वो पर्सनली मेल करे AIB को, BCI को, बार काउंसिल ऑफ इंडिया को, उसको मेल करे, अपनी ये प्रॉब्लम्स बताए। ठीक है, जिनका जिनका अब ऐसा होता क्या है, जैसे रिजल्ट आता है तो रिजल्ट में खाली पास और फेल लिख के आता है, और जिनका मतलब नहीं होता है, जिन जिनके मतलब मान लीजिए किसी के, ए, ओमार में दिक्कत है या किसी के, अ, फॉर्म फिल करने में दिक्कत आ गई है, तो उनके रिजल्ट के आगे विद हेल्ड लिख के आता है। तो जब रिवाइज answer key डालते हैं, उनकी जब रीचेकिंग के लिए डालते हैं, जिसके लिए 200 रुपये फ़ीस पड़ती है, ठीक है, ये मैं आपको बता दूं, जब आप रीचेक डालेंगे तो वो दो सौ रुपये, अ, दो सौ रुपये रीचेकिंग के लिए लेते हैं वो। पहले तो ये था, अब पता नहीं इस बार बढ़ा दें कि ना बढ़ा दें, क्योंकि AIB में तो BCI वाले तो बढ़ाते ही रहते हैं पैसे वैसे। तो 200 रुपये पड़ेगा। उसके बाद आपका रिजल्ट जो होगा आएगा वो आपके पर्सनल मेल में आएगा, ठीक है, ऐसे आता था। तो ये डिटेल थी। अब मैं बात करूंगा कि AIBE 18 का जो रिजल्ट है वो पॉसिबिलिटी कब तक आ सकती है, ठीक है।
आपका मैं बता दूं कि AIB का रिज़ल्ट जो होगा वो फैब के फर्स्ट वीक में आपका आएगा। रिज़ल्ट प्लस answer key दोनों आपके साथ में आएंगी। मान के चलिए आपके सिक्स फैब से पहले पहले और एक से सिक्स फैब के बीच में आपका रिज़ल्ट आएगा, कभी भी आ सकता है। और आपकी answer key, ठीक है, और प्लस रिज़ल्ट जो है वो आपका एक साथ आएगा, ठीक है। तो ये तारीख आपकी मतलब ये एक्सपेक्टेड जो है आपका वो यही है, मतलब एक्सपेक्टेड ही बता सकता है, कंफर्म तो बार काउंसिल वाला ही बता सकता है, लेकिन जितनी भी मुझे मतलब पता लगा है लोगों से तो यही पता लगा कि फाइव के फर्स्ट वीक तक की रिजल्ट और answer key दोनों आ जाना चाहिए इन लोगों का, ठीक है। ये इसका रीज़न है ये है कि AIBE 19 जो है उसकी हो सकता है आपको फॉर्म फिलिंग जो है अप्रैल से स्टार्टिंग हो जाए आपका, अप्रैल से आपका AIBE 19 के फॉर्म फिलिंग होने लगेंगे और उसका भी एग्ज़ाम वही वो अक्टूबर साइड वो कंडक्ट कराएंगे। अक्टूबर साइड मतलब एग्ज़ाम उनका अक्टूबर में होता था, इस बार डिले हो गया था तो अक्टूबर साइड वो अपना कंडक्ट कराएंगे। तो इसलिए रिजल्ट जो है आपका फेब के फर्स्ट वीक में आ जाएगा, रिवाइज आंसर किया जाएगा। जिनके रिजल्ट या इनके मार्क्स एक दो नंबर से कम है वो रीचेकिंग के लिए डाल देंगे, ठीक है। और अगर किसी के answer key में वो ओमार फिल करने में प्रॉब्लम आई गई आ गई है, या मान लीजिए रोल नंबर है या कुछ पेपर कोड है, वो अभी ही ईमेल ईमेल कर दें बीसीआई को, अपनी प्रॉब्लम्स बता दें अपना रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ कि ये ये मेरी प्रॉब्लम्स हैं। और तो ये है कि रिज़ल्ट जब आएगा तो उनके रिज़ल्ट में कोई विदहेल्ड वगैरह लिख के नहीं आएगा, ठीक है। तो ये सब जानकारी देनी थी आपको। और मैंने पिछली वीडियो में भी आप लोगों को अपने बताई थी कि कौन-कौन से क्वेश्चन में डिस्प्यूटेड है, वो सब बताया था मैंने आपको। होपफुली आप लोगों ने वो वीडियो देखी होगी। और दूसरी चीज़ ये मैं आपको बता दूं कि AIBE 18 जैसे आपको पास होगा उसमें COP का फिर प्रोसीजर प्रोसेस आपको करना पड़ेगा। वो आपके जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया होगी वो COP नंबर आपके रिस्पेक्टिव जितने भी जहाँ से आपने स्टेट बार काउंसिल कराया है वहाँ पे वो भेज देंगे, वहाँ से आपको वो कलेक्ट करना होगा सर्टिफिकेट, ठीक है। यूपी में क्या होता है कि COP सर्टिफिकेट और रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट परमानेंट जो मिलेगा इसके बाद वो आपको एक ही मिल जाता है। दिल्ली में आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट और COP सर्टिफिकेट अलग अलग मिलता है, तो हर स्टेट का अपना अलग अलग है। उसके बारे में मैं कभी डिटेल में वीडियो बताऊंगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट लगाने होंगे और मैं अपना भी आपको COP सर्टिफिकेट दिखाऊंगा। तो ये सारी डिटेल आपको देनी थी। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें, ठीक है। ऑथेंटिक न्यूज़ आपको इसी चैनल में मिलेगी लॉ से रिलेटेड। और मैंने पिछली वीडियो में सब बताया है कि मतलब कैसे कैसे आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं या किसी के रिजल्ट में दिक्कत है तो कैसे वो फाइल कर सकता है, सब मैंने बताया है। प्लीज़ उसको देखें जाके, आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। और कुछ अगर डाउट्स हैं तो आप कमेंट बॉक्स में प्लीज़ ज़रूर बताएं, ठीक है। Thank you so much.